अज से हम आपको करम सी वीडियो पढ़ाना शुरू करेंगे और पहला ध्या लेंगे संख्या पदती, और संख्या पदती से जुड़ हुए सारे थीयरी को समोस्तिव आगे बढ़ेंगे और कहीं ने कहीं आप भी लगाता हूँ जो मेरी अदी सर की वीडियोज करम से नहीं आ रही हैं तो आज उस सब पे विराम लगाते हुए हम बढ़ रहे हैं अपने चाल के साथ उमीद करते हैं आप भी हमारे साथ बढ़ेंगे आगे और अपने जिन्दी का पैस्ट देंगे और गडित को हम इतनी आसान बना देंगे जितना आपने कभी सोचा भी नहीं था सुरू करते हैं संख्या पधती संख्या पधती में सबसे पहले जो पढ़ना है तो आगे बढ़ते हैं तो संख्या पधती में जो पहला टापिक आता उसे कहते हैं कुछ जैसे जिए जो लिखने से से बेटार कि मैं आपको रोटू दूँगा है क्योंकि यह प्रDING संख्या किसे कहते हैं सबसे बड़ी बात गिंतिकी संख्या को हम प्राकतिक संख्या कहते हैं और प्राकतिक संख्या को हम दंपोंड्रां के क्याते है अब इसका जो सबसे ज़्यादा हुआ जामपाल है जो कि यह नहींfinden पूछकाattend है कि प्रएकिति संख्या किशे कहते है ठीक। यह नहीं vermकिएगा कि प्राक्तिसंख्या के चिरह किईफेगां कि वो यह डारेट पूछ लेगा कि प्राक्तिक संख्या होती है उसे धन पढ़ांगी भी कहते हैं इसका जांपल सबसे ज्यादा महत्तों पड़े कि प्रस्ट्रेशन में कभी यह नहीं पूछेगा कि प्रक्राइश किसे कहते हैं तो देखते जांपल एक मैने बात और बता ही कि गिंतिक क्या होती इंदेए धर देखते हैं व्लोग जेसे एक डो तीन चार पांच छे सार अथ डड़ा ड़्ड़ यह की अगई प्राक्रतिक संख्या कहते हैं नेचुरल नंबर कहते हैं तो हम एक बात सौन में आ गई कि प्राक्रतिक संख्या किसे कहते हैं बैसे बहुत सारे बनाए जा सकते हैं क्या क्या बना सकते हैं उनकों देखते हैं प्रश्ण बनेगा कि सबसे छोटी प्राक्रतिक संख्या क्या जबाब कमेंड बाक्स में दीजेगा, वो क्या है, एक है, हम भी बताते चलना है, अगर पोछी दिया, कि सबसे बड़ी प्रागे संख्या क्या है, तो आप यह देख रहे हैं, कि प्रतेक संख्या जो उसकी अगली संख्या आ रही है, उसमें एक जोड़ने के बाद हमें अगल संख्या प्राप्त हो जाएगी, इस प्रकार सबसे बड़ी प्रागे संख्या होई रही सकती ही, होगी क्या, अनन्त, क्या होगी, अनन्त, क्योंकि जितना आप सोच सकते हैं, उससे भी बड़ी प्रागे संख्या होगी, मतलब बात किलियर है, इक जो सबसे बड़ी प्राग संख्या में किसी प्राकितिक संख्या में किसी नंबर में एक जोड़ देते हैं तो हम अगली संख्या पराप्त हो जाती है इसे हम कहते हैं अनुवर्ती संख्या और किसी संख्या में अगर हमें घटा देते हैं तो हम भुरुवर्ती संख्या पराप्त हो जाती है तो प्राकित यिकत कोई समस्या चलेवागे बढ़ते हैं लोग अब आगे यह देखा कि इसे ज्यदा कोछ पूछेगा नहीं नहीं क्या आप तो जो आने क्र जो ने करेंगे मैंने बताया नहीu के बाद आपको पब्लीख को नहीं पाई कराए के सबணे कर कर रहा है means सुरुवात की वीडियों को कर देते ताकि आप जान लीजिए गडित वास्तों में कितना सरल है क्या गडित को सरल और किया जा सकता है अभी तुम्हें हर अध्याय को इतना सरल बना दूंगा आपने कभी सोचा भी नहीं था तो देंगे सुरुवात में हर चीजे को में समझना किसी भी प्राकतिक संख्या को जीरो सहीद प्राकतिक संख्या को हम पूर संख्या क्याते माने कुछ नहीं करना है इसमें हम जीरो एड कर दिये हमें क्या मिल गया यह पूर संख्या मिल गया होल नंबर मिल गया ठीक माने किसी जीरो सहीद गिंतिकी संख्याओं को जीरो कि पूर्व संख्या कहते हैं, क्या कहते हैं, पूर्व संख्या क got the most return 9.000 किया आया गे वही आई यह जी इह बताई इह सबसे चोती संख्या जी रो तक आज सबसे बड linear concept के लिए अनुवर्थी पूरवर्ति मैं पहले ही बताया यह concept आपका clear हो गया कि पूर्ण संख्या किसे कहते हैं और पाकिति संख्या किसे कहते हैं यहां तक कोई समस्या हो तो आप भेचा कम से पूछ सकते हैं और हाँ एक question का आप उसे जवाब चाहिए में 900 नियानबे की अनुवर्ती की पूरवर्ती क्या होगी इसका जवाब अब comment box में दीजेगा आगे वीडियो प्रेट होने को जैसे तो हम आपसे मुखावित नहीं हो पाएंगे लिए इसका जवाब चलूर जी दिएगा कि 900 नियानबे की अनुवर्ती की पूरवर्ती क्या होगी हम आपके जवाब की प्रतिच्छा करेंगे ठीक है आगे बढ़ते हम आ इतने ही आती उसको भी गड़ी सिखाएंगे और पचीस से ज्यादा करके आगा तीश में ठीक तो अब वादा तो पूरा करना ही है इसके लिए क्या करेंगे गिंती लिखेंगे गिंती तो आती है हमारी तरह है आप लोग नहीं है ना चली दिखे जीरो एक दो तीर चार पा चे साथ आठ नव तो जिनके इक आइक अंक उपर वाला प्राप्त होगा वे सभी शंख्या होगी और जिनके इक आइक आइक के यह प्राप्त होगा वे सभी क्या होंगी विसंख्या होंगी तो क्या कॉंसेट क्लियर हुआ शंख्या किसे कहते हैं सीडी सी बात है सीधा सा ल अब बिसम संख्या की बात करें, तो जिन संख्याओं के एकाई का अंग, एक, तीन, पांच, साथ, नौ आदी होता है, वे सभी संख्याएं बिसम संख्या कहलाती हैं, कौनसेट के लियर हुआ, संख्या, तो आप संख्या और बिसम संख्या के जो लाजिक हैं, आप उन्हें ब कि रिखत कोई समस्या कोई समस्या नहीं ठेक है आगे बढ़ते हम लोगग अब हम देखते हैं हैं कि यह होग्या समसंह्या क्या वैस्मitives संख्या आब बाते हैं तो नकारात्मक संख्याहां को क्या घैते हैं यह बात करते हैं तो इस बीद देख लेते वो क्या होगा बीद है एक माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार माइनस 10 पायद, कौन जादा पायद, आप, मिलब माइनस 5 बड़ा किस से, माइनस 10 से, तो इस प्रकार हमें एक कह सकते हैं, कि जो सबसे बड़ी रिणपोडांग को होती है, वो सदेव माइनस 1 होती है, लेकिन धनपोडांग में सबसे छोटी, और रिणपोडांग में माइनस एक, सबसे बड़ी होती है अगर यह प्रश्न पोच दिया जाए कि सबसे छोटी सबसे छोटी रिण पोडांग तो सबसे छोटी अनन्त होती है क्या होती है अनन्त होती है याद रखेगा अगर सबसे छोटी रिण पोडांग पोच दे तो सदयों क्या होगा अनन्त होगा याद पूछिएगा, ताकि हम आपको पता सके, आपको छभाबते सके, concept clear, कोई दिक्कत, अब हम लोग पढ़ते हैं, ओडांग क्या है, ठीक है, क्या पढ़ेंगे, ओडांग, इसको मिटा दे, कोई दिक्कत हो तो पूछिएगा, नहीं दिक्कत होगा, था हम आगे बढ़ते हैं, मिटा रहे हैं इसको, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है न, चली, अब हम लोग पढ़ेंगे, बाइखला जो टॉपिक है, वो हम लोग पढ़ेंगे, दोनों को संख्या रिखा, अगर पदसित करना हो, तो कैसे करेंगे, बहुत ही आशान है, एक, दो, तीन, चार, छे अनन्थ तक है, थिक, अगर बाइं तरफ आते हैं, तो माइनस एक, माइनस तो, माइनस 3, माइनस 4, माइनस 5, अन्त, ठीक, हमने आज क्या क्या देखा, आप इसमें हम सारे टापिक को रिवीजन कर सकते हैं, कैसे, आज यह देखते हैं, सबसे पहला क्या, अब संख्या रेखा पर, जब 0 के, जिए उतो नियुट्रल होता है, आपको भी पता होगा, दाईं त संख्या किसे कहते हैं भाया गिंती की संख्याओं को यंप्राकितिक संख्या कहते हैं ठीक इसे दनपोडांग कहते हैं क्योंकि इनकी आगे कोई चिन नहीं होता और जिनकी आगे कोई चिन नहीं होता वो शदय धनात्मक होती है यह भी आपको पता है ठीक आगे बढ़ा जाए यहां तक कोई दिक्कत कोई समस्या नही क서 अब आते हैं रिषपुटांग की बात करते हैं यहां कि रिषपुटांग क्या है 1 माइनस में लगी संख्या को बाली था रिषथ नहीं आएंगे यहां से यह आएंगे कि सबसे चोट कि Kate अनंत्स अथार संख्या रेखा पर पूरी संख्या रेखा पर ही पूरी संख्या पदती चलेगी यही से जोल घटाना गुडा भाग यहीं से परिमे अपर भाज भाज जोल करते जितनी भी अध्याय हैं गड़ित की वह उनका चन्म संख्या रेखा से यह करा सकते हैं लेकिन अध्यान के दिश्टी कौन से हमने पहले ही अपसे संख्या प्लिया है हम आपको गड़ित चरूर पढ़ाएंगे तो हाँ बात याद रिखेगा यह कुछ जैसे प्राक्टिस सेट सब्सक्राइब प्राक्टिस से दो हो गई एक हमारे जो हमारी अनिंग क्लास जोएन कि उनके लिए अलग होगी लेकिन कुछ पब्लिक ही भी होगी ठीक ताकि जो नहीं जुड़े वह भी पढ़ सके लेकिन आप अलाइन क्लास नहीं करना चाहते तो आप टेलीग्राम में प अगर आप प्रयास कीज़ेगा कि अगर आप मेरी मदद करेंगे तो हम आपकी और बहतर मदद कर पाएंगे मजबूरी है कि मुझे आप में संकल्प लिया अगर आप पांच लोग भी एडमिसेल लेंगे तो मैं पांच लोग को भी लाश्तक पढ़ाऊंगा पचास लेंगे तब ही पढ़ोगा लेकिन आप कहीं कहीं पैसे देके पढ़ेंगे अगर मेरे साथ जुड़े आएंगे तो 24 ग्यारा में प्रमें रेकल नहीं ही है अगर आपको लगता तो ठीक है आपके नौकरीस है कि एक दिन की तन्ख़्ा नहीं है और इंक तक अक दिन गेक्रों पुछते गोई जा रहे हैं उसका जबाब अब दे दीजेगा कि ऐसा क्या कारण है कि माइनस पांच में प्लस पांच को जोड़ते हैं सदे उसका अमान जीरो आता है उसे संख्या रेखा पे क्या परदर्शित किया जाता है इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में के वाल हां य या नामें दीजेगा क्योंकि अंगले वीडियो में हम उसको स्वाल्व करके पताएंगे कि यहां वास्तों में उसका उतर दिया जा सकता है अथवा नहीं इसका साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को सेर कर दीजेगा और आगे से कुछ क्लासे भारत कीजेगा आप चोड़ेएगा इसका साथ आप सभी को बहुत धन्यवाद जय हिन जय भारत